नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका चैनल टेली खजाना में मैं हूँ आपका यारोका यार होस्ट राहुल भोच दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट आई है बेकाबू से जी हाँ शालीन भानोट का सीरियल बेकाबू अब क्या बंध होगा थोड़े दिनों के लिए क्या ये शो पनौती बन गया है क्यों क्योंकि शिवांगी जोशी जोश में में लीड ने भा रही थी वो उनकी किड्न में इंफेक्शन हो जाता है फिर उसके बाद हम देखते हैं कि अब शालीन भानोट को भी चोट लगी है चैनल को सब्सक्राइब करें और पटपट अगर आपने मुझे इंस्टेग्राम पर भी तक पॉलो नहीं किया है राहुल भोज 1515 चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आ इंजरी के बावजूत भी शालीन भानोट जो है कंटिनूसली शूट कर रहे थे इस अच्छी बात और क्या हो सकती है वेकाबू का पहला एपिसोड फीचर हो चुका है दोस्तों आप लोगों ने अगर नहीं देखी है मेरी वीडियो पे मेरा रिव्यू अगर नहीं सुना ह तो जरूर जाके देखिए टेली खजाना में दरसल यह जो है शूटिंग के कुछ दिन पहले की बात है जब एक्चुल शो आ रहा था उससे पहले फिर्स फ्यू डेस की बात है जब शालीन भानोट को इंजरी हुई टोपोगाफी टोपोग्राफी की वजह से हुई है दोस् वो टोपोग्राफी की वजह से लगी है ग्राफी की वजह से और इन सब के बावचुद भी शालीन के काम करने की जो एक स्पिरिट है या शालीन भानोट जिस तरीके से एंतुजियाजम के साथ काम करते हैं वो कहीना कहीं कंटिनूसली रह रही है आप लोगों को बताना चा बता हूं कि इसके बावजूद भी, सेट पे शालीन टाइम पर आते थे, प्रॉपर एक्शन सीन्स कियें उन्होंने, प्रॉपर काम किया है, दिन रात काम किया है, और वो दिन रात इस पर्टिकुलर शो बेकाबू की शूटिंग कर रहे हैं, तो दोस्तों बहुत बड़ी कि हमें सिखाती है, कुछ लोग होते हैं, कुछ आक्टर्स जो होते हैं, वो क्या करते हैं कि छोटी सी चोट लग गई, या ये हो गया, वो हो गया, तो वो लोग क्या करते हैं कि उस चीज़ को बहना बना देते हैं, कि नहीं भी, हम तो अभी शूट नहीं करेंगे, हम तो भ लिए एक दिन भी छुटी नहीं लिए बल्कि वह on time set पे पहुंचते थे all time मेहनत करते थे पहले episode के अगर बात बताएं दोस्तों तो उसमें ज्यादा कोई लोग नहीं शामिल थे उसमें शिवांगी जोशी थी और शिवांगी के साथ-साथ जैन इमाम थे उसमें तो ये सब लोगों के साथ हुआ है आपका क्या reaction है जरूर बताएं और इसी तरीके की चटपटी updates के लिए देखते रहें टेली खजाना बाबाई